हालो दोस्तो मैं आपका दोस्त टॉक्र संदीप तो दोस्तो यह देखो यह कॉंच की बेल यह देखो दोस्तो उपर भी यह लगे हूए यह इसके अंदर से काली बीज निकलता है काले रंग का तो इसे काली कॉंच बोलते हैं तो दोस्तो कॉंच के गुणों के बारे में तो आपने सुना ही होगा मगर आज मैं आपको इसकी जड़ के बारे में कुछ बताऊंगा तो देखो दोस्तो ये बेल सूख चुकी है काफी इधर भी मैंने लगाई हुई है ये देखो अब तो ये सूख चुकी है बेल अब इनकी ये फली जो है ये तोड़ी जाएंगी इनके बीज निकाले जाएंगे तो दोस्तो ये सफेद कौँच से ज़्यादा फैदेवन्द होते हैं काले कौँच करना है हमें ये काली कौँच की ताजा जड़ लेनी है दोस्तो काली कोंचोनी चीज सफेद नहीं तो इसकी ताजा जड़ लेके उसे पीस के उसका रस निकालना है उसका रस दोस्तो एक चमच शहद के साथ आप सुबह खाना खाने के बाद लो योज करो उसके बाद आपको अगले दिन फिर उससे अगले दिन ये दोस्तो तीन दिन आपको यूज करना है और तीन दिन ही दोस्तो ये काफी है नमर्दी को खतम करने के लिए दोस्तो कितनी भी धात आती हो, स्वपन दोश होता हो, नमर्दी हो या शिगर पातन हो दोस्तों मात्र तीन दिन में जड़ से खतम हो जाएगी वो दिक्कत ये दोस्तों कौंच की फली है देखो इनके अंदर से काले रंग का बीज निकलता है तो इसकी दोस्तों आपको जड़ लेनी है खाली जड़ी आपको यूज करनी है बीज आप अलग से पाउडर बना की यूज कर सकते हो मगर आप खाली जड़ को अगर तीन दिन यूज कर लेते हो तो नमर्दी को वो जड़ से खतम कर सकती है इतनी पावर है इसके अंदर तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा था कि ऐसा नहीं हो सकता तो मैं अपने उन भाईयों को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप प्लीज यूज कीजिए फ्री की चीज है घर की चीज है आमखाश खेतों में, सडकों पे, जंगलों में मिल जाती है तो मेरे वो भाई जरूर यूज करें और अपने दोस्तों को भी यूज करवाएं आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा बाकी दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें, शेयर करें और भी बहुत अच्छी अच्छी जानकारी याशी ही चमतकारी बूटियों के बारे में आपको जानकारी देता रहूंगा, धन्यवाद